हाँ जी तो let's start with exercise 7.1 introduction हमने किया था। इन इंट्रोडक्शन हमने क्या बात की थी? फंडामेंटल काउंटिंग रूल के बारे में बात की थी और कुछ एग्जांपल्स किए थे, ठीक है? अब मैं NCERT ये एलेवेंथ क्लास की NCERT है, उसके एक्सरसाइज 7.1 का जो शीट है उस पर हूँ, ठीक है? पेज नंबर 138 ठीक है? आप सबके पास ये टेक्स्ट होगी। तो मैं इसका क्वेश्चन नंबर वन उठा रहा हूँ, ठीक है? क्वेश्चन नंबर वन है, इसके दो पार्ट है। How many three digit numbers can be formed from the digits one two three four and five ठीक है? Assuming that part number one is repetition of digits is allowed और दूसरे में repetition of digits is not allowed ठीक है? आपको थ्री डिजिट नंबर बनाने हैं, आपके पास पाँच डिजिट है दे के रखें, उनसे आपको थ्री डिजिट नंबर बनाने हैं और पहले पार्ट में ये बोल रहा है कि रिपीटेशन ऑफ कर सकते हो और दूसरे में बोलता है कि रिपीटेशन ऑफ नहीं कर सकते, ठीक है? तो इस क्वेश्चन को हम आ, कैसे करेंगे, ये सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है? मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ क्वेश्चन नंबर वन रहेगा और इसका पार्ट फर्स्ट रहेगा। आपको क्या करना है, थ्री डिजिट नंबर बनाना है। That means आपको तीन ये जो है ना स्पेसेस आपको फिल करनी है, ठीक है? आपके पास चॉइस क्या क्या है, one two three four and five, ठीक है? यहाँ पे कोई रिस्ट्रिक्शन है नहीं, आड हो इवन हो कुछ भी हो, आपको खाली थ्री डिजिट नंबर बनाने। लेकिन पार्ट नंबर वन में क्या बोल रहा है कि आप रिपीट भी कर सकते हो नंबर्स को, मान लो कि वन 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 दैट वो भी चलेगा, टू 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 वो भी चलेगा, ऐसे ही वो भी चलेगा। तो इससे क्या मतलब है कि इस वाले डिजिट को फिल करने के लिए हमारे पास कितनी चॉइस है, फाइव, ठीक है? तो इस वाले के लिए कितनी है, जो यहाँ पे आपने डिजिट डाला वो आप यहाँ पे भी डाल सकते हो बिकॉज रिपीटेशन इज अलाउड. तो यहाँ पे फिर से पांच चॉइसेस आपके पास हैं। अब इस पे आओ तो वही मामला है कि जो आपने दो यहाँ पे यूज किया आप वही फिर से यूज कर सकते हो। That means again you have five choices, ठीक है? तो आप क्या लिखोगे, number of three digit numbers that can be formed using 1 2 3 4 and 5 when repetition is allowed is equal to, जो हमने क्वेश्चन किया वो तो क्वेश्चन तो वही था, खत्म हुआ था यहीं पे। It's 5 into 5 into 5, that is 5 cube, and you know the value of 5 cube, that is 125. So इतने 3 डिजिट नंबर आप बना सकते हो using this, but when the repetition is allowed. ठीक है, now the part number second of this, when repetition is not allowed, तो आपको फिर से तीन स्पेसेस फिल करनी है। चॉइस है आपके पास 1 2 3 4 एंड 5। नाउ ये जगह, ये वाली स्पेस फिल करने के लिए आपके पास कितनी चॉइस है? 5। ठीक है, तो अब ये है कि इस वाले केस में कि जो आपने डिजिट यूज किया वो आप यहाँ पे यूज नहीं कर सकते। That means आपके पास अब 4 चॉइसेस है। इसी तरीके से अब जब ये दो स्पेसेस फिल हो गई तो अभी एक बचती है, लेकिन जो इन दो जगह पे डिजिट्स यूज हुए इनमें से वो अब यूज नहीं होंगे। तो इसके लिए कितनी चॉइस है? 3। So the answer will be 5 into 4 into 3। So total number of digits that can be formed in this case will be equal to कितना आएगा वो? 5 into 4 into 3. How much is that? That is 60. 5 4 20, 20 into 3, that is 60. तो ये रहा क्वेश्चन नंबर 1 एक्सरसाइज 7.1।
Let's move to the question number two ठीक है? अब क्वेश्चन नंबर टू का स्टेटमेंट क्या है वो आप पहले देखेंगे, ठीक है? ना क्वेश्चन नंबर टू का स्टेटमेंट है how many three digit even numbers can be formed from the digits one two three four five six if the digits can be repeated ठीक है? आपके पास चॉइस है one two three up to six but जो आप थ्री डिजिट नंबर बनाओगे वो इवन होना चाहिए, ठीक है? इंट्रोडक्शन में आपको इवन की डेफिनेशन बता दी थी मैंने, ठीक है? वो यहाँ पे यूज़ होगी। और यहाँ पे एक और है कि अब की बार आप रिपीट भी डिजिट कर सकते हो, ठीक है? तो उसके अकॉर्डिंग हम इस क्वेश्चन को करेंगे, ठीक है? क्वेश्चन नंबर टू है। Question number two three digit number बनाना है। आप ऐसे किया करो, क्वेश्चन तो यहीं पे खत्म होता है, फिर तो वो लैंग्वेज तो अलग बात है, वो टाइम के साथ आ जाती है, ठीक है? नज़ाकत वक्त के साथ आ जाती है, ठीक है? तो आपके पास चॉइस है one two three four five and six. Three digit number बनाने हैं, इवन बनाना है, ठीक है? तो रिपीट भी कर सकते हो डिजिट्स। तो पहले डिजिट के लिए आपके पास कितनी चॉइस है? आप छह में से कोई भी डाल दो। अब जो आपने यहाँ पे डाली वो आप यहाँ पे भी डाल सकते हो। Then again you have six choices. अब यहाँ पे आपको रुकना है। लास्ट पे क्या बोल रहा है, ये इवन होना चाहिए, थ्री डिजिट नंबर इवन होना चाहिए, ठीक है? तो इसका मतलब है कि यहाँ पे वो नंबर आएगा जिसको टू से डिवाइड हो, ठीक है? टू का टू से डिवाइड होता है, फोर का टू से डिवाइड होता है, सिक्स का टू से डिवाइड होता है। अब यहाँ पे कोई बोलेगा हम वन बाई टू भी तो कर सकते हैं, वो तो जीरो पॉइंट फाइव आएगा, डिवाइड तो करता है। यहाँ पे डिवाइड करने का मतलब है जिसमें रिमाइंडर आपका जीरो आ जाए, ठीक है? टू को टू से डिवाइड करोगे रिमाइंडर जीरो, फोर को करोगे सिक्स को करोगे रिमाइंडर जीरो। तो हम बोलते हैं कि two four और six in this case are divisible by two, ठीक है? ये याद रखो। तो आपके पास ये तो आ नहीं सकता इस वाली पोजीशन पे, क्योंकि इसको टू से डिवाइड होता नहीं, ये भी नहीं आ सकता। There are how many choices, three, ठीक है? So you will write, so number of three digit even numbers that can be formed in this case is equal to 6 into 6 into 3. Now how much is 6 into 6? That is 36. 36 into 3 is 108. That means 108 three digit even numbers can be formed using this when the repetition is allowed. यहाँ पे वो important, repetition is allowed. That's question number 2. Now let's move to question number 3. तीसरे क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है। Now the question number 3 is how many four letter code, आप कोड बनाना, मैंने आपको सिखाया था वो कोड बनाना, ठीक है, can be formed using the first 10 letters of English alphabet if no letter can be repeated, ठीक है। 10 इंग्लिश के ये लेटर्स आपको लेने हैं इंग्लिश अल्फाबेट के, that is A B C D E F G H I and J. J तक आपको ए से जे तक लेने हैं, 4 लेटर कोड बनाना है और आप एल जो लेटर्स हैं उनको रिपीट नहीं कर सकते, ठीक है। आसान सा क्वेश्चन है, आपको समझ आया होगा, ठीक है। जैसे हमने इसका इंट्रोडक्शन किया था तो आप, आपको ये बड़ा आ, सीधा सा काम लग रहा होगा, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट। अब यहाँ पे आपको 4 स्पेसेस फिल करनी है, ठीक है। आपको जाना है A to J, letter A to J तक आपको जाना है। ये 10 आते हैं, ठीक है। आप फिर से देखोगे 10 ही तो आते हैं कि नहीं आते, मैंने गलत तो नहीं बोला, ठीक है। अभी आपको 4 लेटर कोड बनाना है, रिपीटेशन अलाउड है नहीं, तो पहले इस स्पेस को फिल करने के लिए आपके पास 10, इस स्पेस को फिल करने के लिए रिपीटेशन अलाउड नहीं है तो आपको पता है वहाँ पे 9 बचते हैं, तो 9 चॉइसेस। अब यहाँ पे 8 बचते हैं क्योंकि 2 तो ऑक्यूपाई हो गए, then there are 8 choices यहाँ इसके लिए, एंड सिमिलरली आप इसके लिए बोलो, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या बना, 10 into nine into eight into seven, इतने 4 लेटर कोड आप बना सकते हो using the letters A to J of English alphabet, ठीक है। तो you write number of 4 letter codes that can be Formed in this case. अब केस मैंने जब बोला इन दिस केस तो हमने ये नहीं लिखना है कि using ten letters of English alphabet first ten ऐसे ऐसे कुछ नहीं लिखना वो तो बात समझ गई इट्स द कंडीशन जब मैं लिखूं in this case is equal ten nine eight and seven. Now this is 90, okay, and then 8 into 7, you know it is 56 if I am correct. ना मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ सिखा दे रहा हूँ, आप ऐसे क्वेश्चन कैसे करोगे, ठीक है। I will write 100 minus 10, that's 90 into 56. Now ये सब सबको आता होगा। 56 100, ठीक है, माइनस फाइव सिक्सटी, फटाक से सबको आएगा, ठीक है। अब यहाँ से इसको सबट्रैक्ट करो, how much you will get? 5040, that's it, ठीक है। इतने आप फोर लेटर कोड बना सकते हो using first 10 letters of English alphabet, but the repetition is not allowed, ठीक है। ये तीन क्वेश्चन है आज के लिए इतना ही, ठीक है। आगे और जो इसके तीन क्वेश्चन रिमेनिंग है वो हम कर लें, ठीक है। अच्छा।